हेलो गाइस, कैसे हो? आज हम करेंगे class 7 का एक्सरसाइज 1.2 के लिए जो जो थ्योरी पोर्शन जानना चाहिए वो हम आज कवर करेंगे। तो चलो हम पेपर में कर लेते हैं वो थ्योरी पोर्शन, ठीक है। देखो एडिशन और सब्सट्रैक्शन का जो भी थ्योरी था वो हमने ऑलरेडी कर लिया, वो एक्सरसाइज 1.1 के लिए हमने वो कर लिया और एक्सरसाइज 1.1 भी कंप्लीट कर लिया। अब है क्या, मल्टीप्लिकेशन है ये एक्सरसाइज 1.2 में। तो देखो फर्स्ट क्या है, multiplication of positive and negative sign. Okay, तो देखो पॉजिटिव और पॉजिटिव साइन है तो मल्टीप्लिकेशन होके क्या होगा, ये पॉजिटिव साइन होगा, ठीक है। जैसे देखो मैं प्लस थ्री इंटू प्लस फोर मैंने किया तो इसका रिजल्ट क्या होगा, नंबर का तो मल्टीप्लिकेशन होगा 12 और साइन क्या होगा प्लस, देखो प्लस इंटू प्लस यानी प्लस। ओके, ये हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड क्या है, देखो minus into minus, minus into minus क्या होता है, प्लस होता है। सेम एग्जाम्पल ले रही हूँ, देखो minus three into minus four, ये क्या होता है, देखो नंबर का मल्टीप्लिकेशन थ्री इंटू फोर ट्वेल्व होता है। माइनस इंटू माइनस, देखो माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो इसमें प्लस लिखेंगे, ठीक है। अब देखो अनलाइक पेयर आ गया, minus plus plus minus, minus plus को मल्टीप्लाई करने से हमें माइनस मिलता है और प्लस माइनस को मल्टीप्लाई करने से माइनस मिलता है। तो देखो मैंने plus four into minus three ले लिया तो क्या होगा, नंबर का मल्टीप्लिकेशन फोर इंटू थ्री ट्वेल्व और प्लस माइनस का मल्टीप्लिकेशन होके क्या होगा, माइनस। देखो माइनस प्लस माइनस होता है। अब क्या लेती हूँ, माइना minus three into plus four, तो क्या होगा, नंबर का मल्टीप्लिकेशन थ्री इंटू फोर ट्वेल्व और माइनस इंटू प्लस, देखो माइनस इंटू प्लस क्या होता है, माइनस। तो ये हो गया हमारा ये ये मल्टीप्लिकेशन रूल का एग्जाम्पल, ठीक है। तो देखो ये क्या है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ integers. तो multiplication of positive and negative integer क्या होता है, जब भी हम एक पॉजिटिव इंटीजर एंड एक नेगेटिव इंटीजर को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या करते हैं, ये दोनों का प्रोडक्ट, दो नंबर का प्रोडक्ट यानी मल्टीपल करके जो भी मिलता है वो पहले हम लिख लेंगे। जैसे देखो फोर इंटू एट क्या होता है, फोर इंटू एट थर्टी टू, तो थर्टी टू हम पहले लिख लेंगे, उसके ओ, आगे क्या होगा, माइनस साइन होगा, एक माइनस डाल देंगे। तो ये हो गया हमारा एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव इंटीजर का मल्टीप्लिकेशन। तो इसका आंसर क्या होगा बोलो, minus three into seven, minus three into seven, तो थ्री इंटू सेवन क्या होता है, ट्वेंटी वन, और देखो ये माइनस आगे आ जाएगा, ठीक है।
ऐसे six into minus five, six into five क्या होता है थर्टी, और ये माइनस इधर आएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा multiplication of a positive and negative integer. तो ए तो हमने लिख लिया। इन जनरली हम क्या लिख सकते हैं, देखो इन जनरली हम for any two positive integer a and b we can say a into minus b equal to minus a into b, और होल प्रोडक्ट करने से क्या होता है minus into a multiply by b, a होता है इन जनरली, ठीक है। अब देखो वो हो गया एक पॉजिटिव इंटीजर एक नेगेटिव इंटीजर, देखो ए पॉजिटिव ए नेगेटिव, फिर से ए नेगेटिव ए पॉजिटिव, तो इसका प्रोडक्ट जो भी होगा क्या, पहले एक माइनस होगा उसके बाद वो दोनों इंटीजर का मल्टीप्लिकेशन होगा, ठीक है। अब देखो multiplication of two negative integer, वो क्या था, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो पहले क्या मैंने लिखा, देखो product of two negative integer is a positive integer, तो दो नेगेटिव इंटीजर को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें एक पॉजिटिव इंटीजर मिलेगा, ठीक है। फिर से देखो टू नेगेटिव इंटीजर मैंने क्या किया, माइनस ए माइनस बी ले लिया, तो इनका जब मैं प्रोडक्ट लिख रही हूँ देखो इसका आगे कुछ भी साइन मैंने नहीं लिखा, इसका मतलब क्या है, ये पॉजिटिव है। जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेती हूँ, ए इक्वल टू टू और बी इक्वल टू थ्री, तो माइनस ए इक्वल टू क्या होगा, माइनस टू और minus b equal to minus three. अब देखो minus a into minus b क्या हो रहा है, minus a into minus b minus two equal to minus a equal to क्या है, माइनस टू, इसलिए मैंने माइनस टू लिखा। और माइनस बी इक्वल टू क्या होता है, क्या है देखो माइनस थ्री, तो माइनस थ्री लिखा। इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करूंगी तो पहले क्या होगा, पहले होगा two into three, two into three six. अब देखो minus into minus, minus into minus क्या होता है, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है। तो फर्स्ट मैंने मल्टीप्लिकेशन का जब रूल लिखा तब मैं माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, ये मैंने दिखाया फर्स्ट पेज में, वही मैं बोल रही हूँ। देखो प्लस सिक्स हो गया, ठीक है। तो अब देखो अब क्या है, a into b, a into b क्या होता है, a minus two b minus three, तो फिर से टू इंटू थ्री सिक्स और minus into minus plus six, तो देखो a minus b equal to a into b, a हो गया, ए प्रूव्ड हो गया, ओके। तो चलो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है एडिशन का हम प्रॉपर्टी सीख रहे थे ना, जैसे closure under addition, closure under subtraction, कम्यूटेटिव वो था ना सी थ्री ओ ए स्क्वायर, वैसे मल्टीप्लिकेशन का भी कुछ प्रॉपर्टी है, वो हम देख लेते हैं क्या है। देखो closure under multiplication, commutative of multiplication, multiplication by zero, multiplicative identity, associative for multiplication and distributive for property. तो ए क्या है, क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन, ए क्या है, वो एडिशन का क्या था बोलो, एडिशन का था क्लोजर अंडर एडिशन, ए एक इंटीजर है, बी एक इंटीजर है, तो ए प्लस बी भी एक इंटीजर ही होगा। सेम ही है क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन में। देखो ए एक इंटीजर है, बी एक इंटीजर है, तो मल्टीप्लिकेशन मतलब क्या, ए इंटू बी, तो ए इंटू बी भी एक इंटीजर ही होगा। ए है हमारा क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन। देखो if A and B two integers then A into B is also an integer. देखो ए इक्वल टू मैंने फाइव ले लिया, बी इक्वल टू थ्री, तो देन ए इंटू बी क्या होगा, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, तो फिफ्टीन भी तो एक इंटीजर है, तो क्या है, ए क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन है, ए प्रूव्ड हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्या है देखो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या था एडिशन में, एक बार रिमाइंड कर लेते हैं। देखो क्या था, ए बी टू इंटीजर, तो क्या था A plus B equal to B plus A, यही था ना। जैसे मर्जी बेंच चेंज करके दो फ्रेंड व्यू देख रहे थे पार्क में ना, तो वही वही मल्टीप्लिकेशन में भी ए वही होगा। ए था एडिशन का, ठीक है, ए था एडिशन का। मल्टीप्लिकेशन का क्या है देखो, मल्टीप्लिकेशन का है if A and B two integer then A into B equal to B into A. A दोनों भी साइड चेंज कर लिया, बेंच का पोजीशन चेंज करके व्यू देख रहे हैं, तो एडिशन और मल्टीप्लिकेशन का सेम ही है। वो एडिशन में क्या था, ए एड प्लस साइन था, मल्टीप्लिकेशन में मिडिल में मल्टीप्लिकेशन यानी क्रॉस साइन है। ठीक है, तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, ए इक्वल टू क्या लेते हैं, B five, B equal to seven, okay. Then देखो A into B equal to क्या होता है, ए इंटू बी होता है five into seven equal to thirty five, okay. और देखो बी इंटू ए क्या होता है, seven into five equal to thirty five, तो क्या हो गया, ए प्रूव्ड हो गया। तो चलो हम एक नेगेटिव इंटीजर ले लेते हैं, A equal to minus two, B equal to माइनस एट, ए ले लिया। तो देखो ए इंटू बी क्या होगा, minus two into minus eight equal to क्या होगा, प्लस सिक्सटीन। फिर से देखो बी इंटू ए क्या होता है, minus eight into minus two, A भी देखो सिक्सटीन होता है, ठीक है। तो ए क्या हो गया, ए हमारा इक्वल हो गया, तो फिर से ए प्रूव्ड हो गया। अब देखो क्या मल्टीप्लिकेशन बाय जीरो, जी, जीरो किसी भी चीज़ के साथ जीरो मल्टीप्लाई करो, इसका आंसर, इसका प्रोडक्ट वैल्यू क्या आएगा, जीरो ही आएगा। जो भी मर्जी लिखो, the product of a positive integer and zero is zero. जैसे देखो तुम्हारा नाम जो भी है एक्स वाई जेड जो भी है, तुम्हारा नाम इंटू जीरो भी करोगे तो ना ये आंसर जीरो ही आएगा। जीरो के साथ जो भी मल्टीप्लाई करो आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो the product of negative integer and zero is zero. जो भी है देखो, जैसे मैं एक नेगेटिव इंटीजर माइनस थ्री ले लिया इंटू जीरो किया, उसका आंसर भी जीरो आएगा, ठीक है। तो देखो for any integer plus minus a, जैसे देखो मैंने plus minus two plus minus three ऐसे करके जो भी जो भी मर्जी इंटीजर ले लो, तो a into zero equal to zero into a equal to zero, minus a into zero equal to zero into minus a equal to zero. A है जीरो के साथ जो भी मल्टीप्लाई करो आंसर विल बी जीरो, ठीक है। उसके बाद क्या है देखो, इसके बाद है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। एडिटिव आइडेंटिटी क्या था वो याद है कि नहीं? एडिटिव आइडेंटिटी था हमारा क्या था, जीरो था, क्योंकि जो भी नंबर ले लो, सपोज मैंने ले लिया थ्री, थ्री प्लस जीरो करोगे तो क्या होगा, थ्री होगा। सेवन प्लस जीरो करो सेवन होगा, माइनस एट प्लस जीरो करो माइनस एट होगा। जो भी नंबर लेते हो जीरो ऐड करने के बाद वही रहता है। तो देखो अब देखो आइडेंटिटी टर्म तो इक्वल ही है ना, अब क्या है वो एडिटिव था, ये हो गया मल्टीप्लिकेटिव। तो देखो आइडेंटिटी टर्म सेम है तो जो भी नंबर से तुम मल्टीप्लाई करो वो नंबर सेम ही रहेगा। ऐसे देखो इधर एडिशन था, जो भी नंबर से तुम ऐड करो जैसे वो सेम रहेगा, और वो नंबर क्या था जीरो, तो वो जीरो हो गया हमारा एडिटिव आइडेंटिटी। तो अब हम देखेंगे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होता है। तो देखो मैंने एक नंबर ले लिया फाइव, फाइव इंटू वन करने से क्या आ रहा है, फाइव ही आ रहा है। अब देखो मैंने एक नंबर ले लिया minus thirteen into eleven sorry into one equal to क्या माइनस थर्टीन। तो देखो वन से मैं मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो सेम ही नंबर आ रहा है, तो हमारा मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होगा, हमारा मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होगा वन। ओके, तो देखो one is the multiplicative identity for integer. For any integer a we have a into one equal to one into a equal to a. Okay, तो चलो क्या है देखो, वन है multiplicative identity but minus one is not multiplicative identity of integer, क्योंकि माइनस वन के साथ जो भी इंटीजर तुम मल्टीप्लाई करोगे उसका ना साइन चेंज हो जाएगा। जैसे पॉजिटिव इंटीजर मैं एक ले लेती हूँ, फाइव ही ले लेती हूँ। देखो फाइव इंटू माइनस वन करने से क्या आएगा, माइनस फाइव आएगा। देखो इधर क्या है, इधर है फाइव, तो हमारा आंसर आया क्या, माइनस फाइव। तो minus one is not multiplicative identity. तो अब एक मैं नेगेटिव इंटीजर सेम ही ले लेती हूँ, माइनस थर्टीन। तो देखो minus thirteen into minus one, तो क्या होगा देखो, तो पहले तो नंबर का मल्टीप्लाई करके लिखेंगे थर्टीन और माइनस इंटू माइनस क्या होता है प्लस, तो देखो साइन चेंज हो गया। तो माइनस वन से कुछ भी इंटीजर तुम मल्टीप्लाई करो तो उसका साइन सिर्फ साइन चेंज होगा, प्रोडक्ट वैल्यू और कुछ नहीं चेंज होगा। तो minus one is not a multiplicative identity. अब देखो क्या एक नोट जैसा मैंने लिख लिया, zero is the additive identity, one is the multiplicative identity. Okay चलो अब क्या है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या था, एडिशन में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या था, देखो for any three integer a b and c, a into b into c equal to a into b plus c. A क्या था एडिशन में क्या था, वो मल्टीप्लिकेशन के साइन के बदले प्लस साइन था, वो था ना बेंच में तुम दोनों का क्या हो गया, अनबन हो गया ए और सी के बीच में, तो बी आया और उसने क्या किया, ग्रुपिंग किया, एक बार तुम्हारे साथ किया, एक बार तुम्हारी फ्रेंड के साथ किया, वही हुआ, वही है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो a into b equal a into b into c equal to a into b into c. अब देखो मैं ए इक्वल टू टू ले लेती हूँ, बी इक्वल टू थ्री और c equal to minus four मैंने ले लिया। तो अब देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है इक्वल टू देखो a into b into c है, तो a into b, a into b क्या होता है, two into three into minus four. तो क्या हो रहा है देखो टू इंटू थ्री सिक्स हो रहा है, six into minus four equal to क्या होता है, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर माइनस माइनस ट्वेंटी पर। अब देखो मैं इधर लिख लेती हूँ a into b into c equal to क्या होगा, a into two into b, b का वैल्यू क्या है थ्री इंटू सी क्या है minus four, minus four. Okay तो ए क्या हो रहा है देखो two into three into minus four यानी Minus twelve equal to minus twenty four. तो देखो ए भी माइनस ट्वेंटी फोर है और ए भी माइनस ट्वेंटी फोर है, तो क्या हो गया, ए प्रूव्ड। ओके, तो associative property is proved under multiplication. ठीक है, अब क्या है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव नाम सुन के क्या लग रहा है, जे देखो तुम लोग फाइव फ्रेंड हो, ठीक है, फाइव फ्रेंड हो, फाइव कोई किसी का तुम्हारा सपोज ए फ्रेंड का मम्मी ने कुछ लड्डू लेके आए हैं, ठीक है, जैसे फाइव नहीं six, one two three four five six seven Laddu लेके आए हैं। तो ए आंटी ने क्या किया, तुम लोग को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया है। पहले तो सब लोग को एक एक मिल गया, ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, वो जो दो, दो एक्स्ट्रा हुआ ना, वो आंटी ने उनको बेटी के और, और बेटा को सिर्फ नहीं दिया, तुम लोगों को बीच में भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, ठीक है, वही ए प्रॉपर्टी भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। चलो देखते हैं क्या है। For any integer a, b and c, a into b plus c equal to, देखो a into b पहले इसके साथ मल्टीप्लाई होके लिखा a into b, उसके बाद क्या a, a जो ब्रैकेट के बाहर है वो इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो गया a into c, तो a हमें मिला a into b plus c equal to a into b plus a into c। चलो a proved है कि नहीं है हम देख लेते हैं। तो मैंने थ्री इंटीजर ले लिया, a equal to minus two, b equal to three, c equal to five. अब देखो left hand side equal to a into b plus c. Okay, तो चलो a का वैल्यू क्या है माइनस टू, अब क्या है b plus c, b का थ्री प्लस फाइव, ठीक है, तो देखो माइनस टू इंटू थ्री और फाइव ऐड करने से कितना होता है, थ्री और फाइव ऐड करने से होता है एट, तो ए हो गया हमारा सिक्सटीन। ओके, अब राइट हैंड साइड में क्या है, देखो right hand side equal to a into b plus a into c, a है, ठीक है। तो चलो ए इंटू बी, ए का वैल्यू क्या है minus two into b, b का वैल्यू क्या है थ्री, ओके, प्लस ए का वैल्यू क्या है माइनस, ए का वैल्यू तो माइनस टू ही है, तो माइनस टू इंटू सी का वैल्यू है फाइव। तो देखो माइनस टू इंटू थ्री क्या होता है minus six, plus two into five क्या होता है टू, ओ ये तो माइनस टू है, ए का वैल्यू तो minus, minus two into five होता है माइनस टेन, तो ये दोनों को ऐड करने से क्या मिलेगा माइनस सिक्सटीन मिलेगा। तो देखो left hand side equal to right hand side, इसका मतलब क्या है, ये जो मैंने लिखा ए प्रूव्ड है।
तो ये हमारा हो गया डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो एक्सरसाइज 1.2 के लिए जो भी थ्योरी पोर्शन चाहिए था वो हमने ये वीडियो में कवर कर लिया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलो।